हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। Class twelve chapter seven alternating current के एक और सेशन में आप सबका स्वागत है। पिछले सेशन में बच्चों हमने डिस्कस किया था कि इंडक्टेंस और रेजिस्टेंस को अगर हम पैरेलल सॉरी सीरीज में कनेक्ट करें तो क्या होता है, फिर कैपेसिटर और रेजिस्टर को अगर हम सीरीज में कनेक्ट करें तो क्या होता है। ठीक है, आज उसके ऊपर के एग्जांपल्स मैं आपके साथ डिस्कस करना चाहता हूँ। क्या लिया है देखिए, a coil of inductance point five henry, ठीक है, मतलब कि हमें क्या दिया हुआ है एल, ठीक है, रेजिस्टेंस हंड्रेड ओहम मतलब कि R is connected to a 240 volt, मतलब कि बच्चों ये हमें दिया है V R M S, okay, and 50 hertz supply. कहने का मतलब क्या है कि ये क्या हमें दिया है frequency. Okay, what is the maximum current in the coil, तो हमें क्या फाइंड करना है मैक्सिमम करंट आई जीरो। ओके, तो सबसे पहले तो मैं आपको बोल दूं कि बच्चों आई आर एम एस का फॉर्मूला क्या होता है, I R M S is equals to V R M S upon mod Z. ये भी हम बोल सकते हैं। हमने बच्चों पिछले सेशन में डिस्कस किया था what is mod Z, it is the impedance. Okay, और एक दूसरी बात, आई आर एम एस का एक और फॉर्मूला है, क्या है, I zero upon root two. ठीक है, तो देखिए आपके पास दो फॉर्मूले आपके सामने हैं, I R M S is equal to V R M S upon mod Z is equals to I zero upon root two. और एक मैं बात बोल दूं कि मोड जेड क्या होगा, तो बच्चों ये कौन सी सर्किट है, ये सर्किट है inductance and resistance in the series, ऐसा, ठीक है, इसका एल और इसका आर। तो बच्चों हमने इसका डिस्कस किया था मोड जेड क्या था, वो था under root of R square plus X L square, इसको हम ऐसा भी बोल सकते हैं under root of R square plus two pi F L whole square. ठीक है, क्यों? क्योंकि देखो मैं आपको बोल दूं एक्सएल इंडक्टिव रिएक्टेंस, उसका फॉर्मूला क्या होता है ओमेगा एल, और ओमेगा एल को हम क्या लिखते हैं टू पाई एफ एल, याद है ना? हाँ, ओके, ठीक है। अब देखिए आर और एफ की अगर वैल्यू रखें तो हमें, अच्छा देखिए हमारे पास आर है, हमारे पास एफ है, हमारे पास एल है, ठीक है, तो आर एफ और एल इन सब की अगर हम वैल्यू रखें, ठीक है, तो हमें क्या मिलेगा मोड जेड। फिर मोड जेड को अगले इक्वेशन में रिप्लेस करें तो I R M S is equal to V R M S upon mod Z, तो हमको वहां से हम, हमारे पास वी आर एम एस तो है ऑलरेडी, राइट, तो हमें क्या मिल जाएगा I R M S, and then after I R M S is equals to I zero upon root two, तो उससे हमें क्या मिल जाएगा आई जीरो। ठीक है, तो शुरू करें, ओके, चलिए इस बार तो मैं वैल्यू रिप्लेस करने वाला हूँ। आर है, आर की वैल्यू क्या है हंड्रेड, तो हंड्रेड का क्या होगा स्क्वायर करना है तो टेन थाउजेंड, ठीक है, फिर इधर two into three point one four इंटू फ्रीक्वेंसी कितनी है 50 और एल कितना है 0.5, ठीक है। उनका क्या करना है, हमें स्क्वायर करना है, ठीक है। तो चलिए करते हैं, क्या करना है बच्चों हमें, two into three point one four into fifty into zero point five. So we will get answer 157, and then after if we multiply then we will get 24649 under root of, यहाँ पर मैं 10,000 लिख रहा हूँ और यहाँ पर क्या लिख रहा हूँ 24649, ठीक है। तो अब हम इसके साथ 10,000 ऐड करेंगे तो अंडर रूट 34649 आएगा, अंडर रूट 34649। चलो इतना आपको समझ में आया, ठीक है। फिर उसका हमें क्या करना है, अंडर रूट करना है, किसका, under root of 34649। So what answer we will get is nearly 186। हमें क्या आंसर मिलेगा, नियरली 186 ओहम। किसका आंसर मिला हमें, मोड जेड, जिसको हम क्या बोलते हैं, इम्पीडेंस। क्या बोलते हैं बच्चों, इम्पीडेंस। अच्छा, अभी हमें मोड जेड मिल गया। मैंने जैसा कि आपको बोला था हमारा नेक्स्ट स्टेप क्या होना चाहिए, I R M S. तो I R M S is equals to V R M S upon mod Z. तो वी आर एम एस कितना था, देखिए, इसमें नहीं दिया है, यहाँ पे देखता हूँ, 240 वोल्ट था। तो 240 अपॉन 186, 240 अपॉन 186, तो हमें आंसर मिलेगा कितना, 1.29 एम्पियर, जिसको हम नियरली 1.3 एम्पियर ले सकते हैं, ठीक है। अभी हमें आई जीरो फाइंड करना है, तो बच्चों क्या मैं I zero is equal to directly ऐसा बोल सकता हूँ, I R M S into root two बोल सकते हैं ना। तो अच्छा, मैं एंगस्ट्रॉम लिख रहा हूँ बच्चों एम्पियर की जगह पर, माफ करना, ये एम्पियर ही होगा, ठीक है, ओके फाइन। अभी I R M S हमें कितना मिला, 1.3 इंटू हम क्या करेंगे रूट टू, ठीक है, मतलब कि 1.41, तो हमें आंसर मिलेगा 1.819, 1.819 which is nearly equals to 1.82 ampere. तो हमें किसका आंसर मिल गया, आई जीरो का। ओके, दूसरा क्या दिया है देखिए, what is the time lag between voltage maximum and current maximum. बच्चों ये बहुत इंपॉर्टेंट थिंग है, what is the time lag between, मतलब कि करंट मैक्सिमम हो जाएगा उसके कितने टाइम के बाद वोल्टेज मैक्सिमम होगा। तो बच्चों सबसे पहले मैं आपको एक बात बोल दूं, देखिए हालाँकि हमने उसमें ये डायग्राम ड्रॉ नहीं की थी, मैं आपको दिखा देता हूँ। ये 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 क्या है, ये वोल्टेज है, ये क्या है, वोल्टेज है। और देखो आर में तो क्या होता है, आर में होता है कि वोल्टेज और करंट सेम साथ साथ चलते हैं, ठीक है, कोई फेज डिफरेंस नहीं है। एल में क्या होता है, करंट पीछे चलता है, वोल्टेज आगे चलता है। तो अगर हम नेट देखें तो नेट तो वोल्टेज आगे ही चलेगा, करंट पीछे चलेगा। तो मैंने आपको बोला था कि आपको कैसी डायग्राम ड्रॉ करनी है, तो इसमें वोल्टेज ने पहले कट कर लिया, तो उसके बाद हमें करंट को कट करवाना है। देखिए फिर इसको थोड़ा सा और आगे ले जाइए तो आपको ये क्या मिलेगा, करंट मिलेगा, ठीक है। देखिए पहले किसने कट किया, वोल्टेज ने, उसके बाद किसने कट किया, करंट ने कट किया। जिसने पहले कट किया, देखिए ये ये पहले किसने कट किया, ये वोल्टेज ने कट किया, उसके थोड़े से टाइम के बाद करंट ने कट किया। फिर देखिए यहाँ पर आपको कैसे पता चलेगा कि किसने पहले, आपको एक ही फैशन में देखना है, ये नीचे जा रहा है तो ये भी नीचे जाना चाहिए, वरना आप बोलोगे सर देखिए ये वोल्टेज ने कट किया तो उससे पहले तो करंट ने कट कर दिया, नहीं ये करंट ऊपर जा रहा है तो उससे पहले ऊपर जाने वाला वोल्टेज देखो, तो देखो वोल्टेज ने पहले कट कर दिया था, समझ में आया कि नहीं। तो इन दोनों के कट करने के बीच में जो टाइम डिफरेंस होगा, ये टाइम एक्सिस है, ठीक है, ये जो होगा इसको हम टाइम लेग बोलेंगे। क्या बोलेंगे बच्चों, टाइम लेग। कहने का मतलब क्या है कि दोनों के जीरो होने के बीच में टाइम कितना है, या दोनों के मैक्सिमम होने के बीच में टाइम कितना है, ये तो हमें पूछा है। क्या पूछा है, देखिए what is the time lag between voltage maximum and current maximum. तो बच्चों ये कैसे फाइंड करें, तो जैसा कि हमने पिछले सेशन में डिस्कस किया था, क्या डिस्कस किया था, डेल्टा। देखो मैं क्या बोलता हूँ, अब हर बार अच्छी तरीके से सारे सेशन देखो, ताकि जब मैं ऐसी बात करूँ पिछले सेशन में डिस्कस किया था तो आप ऐसा सोचोगे सर आप सब कुछ पिछले सेशन में ही करते हो, इस सेशन में तो कुछ करते नहीं हो। <laughs> ऐसा नहीं है बच्चों, ये हमने रियली डिस्कस किया था, आप एक बार उसको देखिए। तो T is equals to क्या मिलेगा हमें, डेल्टा अपॉन ओमेगा, ठीक है, डेल्टा अपॉन ओमेगा। अभी डेल्टा किसमें होना चाहिए, डेल्टा होना चाहिए किसमें, इन रेडियन, ठीक है। अभी बच्चों ये डेल्टा अपॉन ओमेगा कहाँ से आएगा, तो पहले तो मैं बात बोल दूं कि tan delta, tan delta is equals to होता था एक्स एल अपॉन आर. ये कहाँ से आया? ओके चलिए, मुझे ऐसा लगता है कि मुझे फिर से ये इसको एक्सप्लेन करना ही पड़ेगा। ये आर है, ये एल है, ठीक है, और इनको हमने किस में, सीरीज में कनेक्ट किया है, ठीक। ओके, अब इसमें करंट जा रहा है आई, ओके, सब में ये सीरीज में है तो करंट सेम जाएगा, करंट सेम जाएगा तो करंट का फेजर रेफरेंस लेंगे। फिर वोल्टेज का फेजर अगर हम ड्रॉ करेंगे तो रेजिस्टेंस में क्या चलता है, करंट के साथ ही वोल्टेज चलता है, तो इसका मतलब ये हो गया किसका, रेजिस्टर का वोल्टेज। लेकिन इंडक्टर में क्या होता है कि करंट से आगे रहता है, कितना, 90 डिग्री, तो 90 आगे रहता है तो मतलब हमें एंटी क्लॉकवाइज जाना पड़ेगा, ठीक है। तो ये हो गया वी एल। तो अगर हम नेट देखें बच्चों तो ये नेट हो गया, नेट वोल्टेज, ठीक है। और ये जो हुआ ये हुआ डेल्टा। अब समझ में आया, ये डेल्टा है, ठीक है। अगर हम टेन डेल्टा देखें इसमें तो हमने क्या देखा कि ये, ये जो है, मैं यहाँ पे फिर से एक राइट एंगल ट्रायंगल ड्रॉ कर देता हूँ। ओके, ये है डेल्टा, तो ये क्या था वी एल और ये क्या था वी आर. तो एक्चुअली में tan delta is equals to क्या होता है, आप बोलोगे सर ये तो V L upon V R हुआ, आप तो एक्स एल अपॉन are बोलते थे, लेकिन V equal to I R नहीं होता आई, लेकिन, अ, हम इंडक्टर के केस में रेजिस्टेंस की जगह पर रिएक्टेंस लेते थे, याद कीजिए, तो एक्स एल, और यहाँ पर क्या आएगा I into R. I I क्यों कॉमन, सीरीज में है इसलिए, ठीक है। अभी एक्स एल अपॉन are आया, हमारा क्या आया टेन डेल्टा, समझ में आया कि नहीं, क्या आया एक्स एल अपॉन are. अभी एक्स एल, एक्स एल क्या है two pi F L upon R, ठीक है। अभी two into three point one four into frequency, frequency fifty hertz दी है मुझे याद है, और एल पॉइंट फाइव दिया है, डिवाइडेड बाय आर. आर भूल गया मैं, आर कितना था, आर हंड्रेड था शायद, हाँ आर हंड्रेड है, आर कितना है हंड्रेड, ठीक है। तो कैसे करेंगे, कैसे करेंगे, कैसे करेंगे, फिफ्टी अपॉन हंड्रेड, तो फिफ्टी टू सा, फिर ये टू टू कट हो गया, three point one four into point five, तो ये हो गया हमारा वन पॉइंट फाइव सेवन। तो tan delta is equal to हमें क्या मिला वन पॉइंट फाइव सेवन, ठीक है। अगर हमें डेल्टा चाहिए कि डेल्टा कितना होगा, देखो delta is equals to tan inverse one point five seven, तो कहने का मतलब कि डेल्टा की कौन सी वैल्यू पे टेन का वैल्यू वन पॉइंट फाइव सेवन होता है, तो ये हमारा आ गया fifty seven point five degree. क्या आया डेल्टा हमारा fifty seven point five degree. आप बोलोगे सर ये कहाँ से लाए, तो ये बच्चों टेबल में देखना पड़ता है, अभी मैंने देखा, ठीक है, आप भी देख लेना। अब ये डिग्री है तो डिग्री में से रेडियन में कन्वर्ट करना है तो क्या करेंगे, तो डिग्री को 57.5 है, ठीक है, 57.5 उसको मैं पाई के साथ मल्टीप्लाई करूंगा और 180 के साथ डिवाइड करूंगा, तो 57.5 अपॉन 180 अगर हम करते हैं तो हमें कितना आंसर मिला, मिला 0.319। कितना मिलता है Zero point three one nine pi. ठीक है, समझ में आया कि नहीं? तो ये हमारा हो गया डेल्टा। मैंने क्या बोला था, delta is equal to omega T करना है, delta is equals to omega T. ठीक है, इज, तो इसका मतलब टी इज इक्वल्स टू क्या होगा, डेल्टा अपॉन ओमेगा। तो zero point three one nine pi upon omega का फॉर्मूला होता है टू पाई एफ, तो ये पाई पाई कैंसिल हो गया, पाई पाई कैंसिल, और टू एफ, एफ फिफ्टी है तो फिफ्टी टू जा कितना होगा हंड्रेड, फ्रीक्वेंसी तो फिफ्टी है पता है ना, ओके। तो zero point three one nine upon hundred तो क्या आएगा zero point zero zero three one nine. ठीक है, तो अगर हम ऐसा देखें तो क्या मिलेगा हमें, हमें मिलेगा T is equals to three point one nine into ten raise to minus three second, यानी कि थ्री पॉइंट टू मिली सेकेंड। इतने टाइम के बाद करंट मैक्सिमम होगा। वोल्टेज मैक्सिमम होने के three point two milli second time के बाद क्या मैक्सिमम होगा, करंट मैक्सिमम होगा। मैंने सारे कैलकुलेशन डिटेल में समझाई है, अगर आपको समझ में नहीं आई तो प्लीज उसको रिवाइंड करके एक बार फिर से देखिए। ठीक है, वीडियो का कुछ तो फायदा होना चाहिए, लाइव में होते तो ऐसा नहीं कर सकते थे ना। हाँ, अभी देखिए, obtain the answers A to B in exercise 7.13। ये दिख रहा है आपको। If the circuit is connected to the high frequency supply, कहने का मतलब क्या है कि यहाँ पर फ्रीक्वेंसी 50 थी, यहाँ पर कितनी है 10 किलो हर्ट्ज। 10 किलो हर्ट्ज का मतलब क्या है 10,000 हर्ट्ज। बच्चों कितनी है 10,000। Hence explain the statement that at very high frequency an inductor in a circuit nearly amounts to an open circuit. ठीक है, तो हमें क्या प्रूव करना है कि इंडक्टर है वो ओपन सर्किट। अभी देखिए फ्रीक्वेंसी हाई है तो फ्रीक्वेंसी हाई है तो यहाँ पर देखिए ये फ्रीक्वेंसी है, ये हाई हो जाएगी तो क्या हो जाएगा, मोड जेड ज्यादा हो जाएगा। मोड जेड ज्यादा होगा तो I R M S, I R M S proportional to one upon mod Z, तो इससे मोड जेड क्या, सॉरी, करंट क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा, बहुत कम हो जाएगा। बच्चों ये 50 जो थी पहले फ्रीक्वेंसी उसमें से 10,000 हो गई है। ठीक है, मतलब कि बहुत कम डिफरेंस नहीं है, ज्यादा डिफरेंस है, तो इससे करंट बहुत कम हो जाएगा। करंट कम हो जाएगा तो हम क्या बोल सकते हैं कि सिचुएशन कैसी अराइज हो जाएगी, ओपन सर्किट। देखो मैंने पहले का पूरा एनालिसिस आपके सामने रखा, अब आपकी जिम्मेदारी है कि दूसरे का एनालिसिस खुद करके देखना। ठीक है, सिर्फ आपको क्या करना है, फ्रीक्वेंसी जो 50 थी उसकी जगह पर आपको क्या रखना है, 10 किलो हर्ट्ज। ठीक है, बाकी सब कुछ है। How does an inductor behave in a DC circuit after a steady state. अच्छा, इंडक्टर डीसी सर्किट में कैसे बिहेव करेगा, तो बच्चों डीसी सर्किट में फ्रीक्वेंसी कितनी होती है, जीरो, फ्रीक्वेंसी जीरो। तो इसका मतलब क्या है कि mod Z is equals to क्या आएगा, सिर्फ आर आएगा। क्यों? क्योंकि देखिए यहाँ पे मोड जेड ये दिख रहा है आपको, उसमें से फ्रीक्वेंसी जीरो कर दी तो इतना जीरो हो गया, तो सिर्फ आर आएगा। तो इसका मतलब किस तरह बिहेव करेगा, शॉर्ट सर्किट की तरह। किस तरह, मतलब सीधा एक वायर की तरह, एक वायर ही, हमें पता भी नहीं चलेगा इंडक्टर है या नहीं है। हमें पता है बच्चों इंडक्टर किसके लिए है कि बहुत जल्दी जल्दी अगर चेंज होता है तो उसको धीरे धीरे करने के लिए, लेकिन डीसी सर्किट में तो चेंज होता ही नहीं, तो इसका मतलब इंडक्टर का कोई रोल ही नहीं है। ठीक है, समझ में आया कि नहीं? ओके, तो ये हो गया हमारा एक एग्जाम्पल। अभी दूसरा एग्जाम्पल देखते हैं इस, इस तरह ही क्या है, अ हंड्रेड माइक्रोफैराड कैपेसिटर, देखिए ये क्या दिया है, C in series with a forty ohm resistance, ये क्या दिया है, R is connected to the 110 volt, मतलब कि ये हमें दिया है V R M S and 60 hertz supply, ये क्या दिया है, frequency. What is the maximum current in the circuit? तो बच्चों सबसे पहले तो I R M S is equals to क्या करना होगा, V R M S upon mod Z, और दूसरा फॉर्मूला क्या है, I zero upon root two. चलो इतना समझ में आया। हमारे पास mod Z is equal to क्या है, तो ये कौन सी सर्किट है बच्चों, ये सर्किट है, यहाँ पर मैंने आर रख दिया, यहाँ पर मैंने सी रख दिया, ये है AC circuit, R C series circuit, जो हमने अगले लेक्चर में, मतलब कि इसके पहले वाले लेक्चर में डिस्कस कर ली। स्टूडेंट सोच रहे होंगे डायरेक्टली, हाँ सर ने ऐसा क्यों नहीं बोला कि पिछले लेक्चर में हमने डिस्कस किया, लेकिन किया तो है ना, इसीलिए मैं बोल रहा हूँ। ठीक है, अभी V zero sine omega T ये सब ऐसा था, उसमें अभी मैं पहले से ही बोल देता हूँ बच्चों, करंट दोनों में सेम होगा, तो करंट का फेजर मैं एक साथ ड्रॉ कर रहा हूँ। फिर वोल्टेज, तो रेजिस्टर में वोल्टेज साथ साथ चलेगा तो we are, capacitor में वोल्टेज थोड़ा पीछे चलता है, इंडक्टर में आगे चलता था, इसमें थोड़ा पीछे चलता है। ठीक है, तो नेट अगर देखे तो नेट में क्या होगा, ये करंट है, ठीक है, यहाँ पर क्या है वी आर, यहाँ पर क्या है वी सी, तो नेट वोल्टेज यहाँ पे आएगा, चुकू, ये नेट वोल्टेज हो गया, ये हो गया डेल्टा। बच्चों हमने जो अगले एग्जांपल में देखा कि वोल्टेज मैक्सिमम होने के थोड़े टाइम के बाद करंट मैक्सिमम होता है, लेकिन यहाँ पर करंट मैक्सिमम होने के थोड़े टाइम के बाद वोल्टेज मैक्सिमम होगा। ठीक है, क्यों? क्योंकि देखिए ये हमने एंटी क्लॉकवाइज में लिया यहाँ पे डेल्टा करंट से एंटी क्लॉकवाइज में, तो कहने का मतलब क्या है कि वोल्टेज पीछे है भैया, करंट आगे है, तो करंट पहले बढ़ जाएगा, वोल्टेज बाद में बढ़ेगा। ये कैपेसिटर ऐसा ही तो करता है कि वोल्टेज धीरे धीरे बढ़ाता है बच्चों, कुछ टेंशन मत लो ऐसा। ओके, अभी क्या करना है, हाँ, यहाँ पर हमने मोड जेड जो सोल्व किया था, मैं सबसे पहले आपको इस बात बोल दूँ कि v is equals to क्या था, V R square plus V C square. पूरा पूरा कर रहा हूँ, मुझे विश्वास नहीं हो रहा है, मैं यहाँ पूरा कर रहा हूँ। V I R square plus I into X C square. बच्चों आप कुछ तो कीजिए प्लीज यार। तो ये हो गया हमारा वी, ठीक है। अभी उसमें से मैं अगर आई को कॉमन निकालूं और इसमें डिवाइड कर दूं तो वी अपॉन आई होगा, तो उसको हम मोड जेड बोलेंगे, impedance R square plus X C square. अभी आप बोलोगे सर आर तो हमारे पास है, एक्स सी नहीं है, ओके मैं इसमें सोल्व नहीं करने वाला हूँ, इसमें तो सिर्फ मैं आपको डायरेक्शन दिखाने वाला हूँ बच्चों। X C is equals to one upon omega C is equals to one upon two pi F C, ठीक है, समझ में आ रहा है कि नहीं? तो हमारे पास एक्स सी है और हमारे पास आर भी है, तो हम mod Z is equals to क्या लिख सकते हैं, mod Z is equals to under root R square plus one upon four pi square F square C square. ये हमारा हो गया मोड जेड। फिर हमें क्या करना है, V R M S upon mod Z, तो हमें क्या मिलता है, I R M S मिलता है, ठीक है। तो इसका मतलब क्या है कि इसका जो भी आंसर आए, सोचो इसका आंसर आया एक्स, कितना आंसर आया एक्स, तो इसका मतलब क्या है, I R M S is equals to X upon, sorry V R M S, V R M S कितना दिया था, वी आर एम एस दिया था 110 वोल्ट, तो यहाँ पर हम क्या रख देंगे 110 वोल्ट, और नीचे क्या रख देंगे एक्स। आप बोलोगे सर ये कहाँ से, आप बोलोगे सर, आप बोलोगे कि फाइंड करना है, फाइंड करना है, कहाँ से फाइंड करें? अरे आर की वैल्यू कितनी दी है देखिए 40, तो इसका मतलब 40 का स्क्वायर करके रखना है बस। फिर 4 पाई स्क्वायर, पाई स्क्वायर को 10 रख दीजिए, pi square equal to 10 करके देख लीजिए, नियरली 10 आता है। फ्रीक्वेंसी दी है, कैपेसिटेंस दिया है, देखिए याद रखना कैपेसिटेंस माइक्रो में दिया है तो उसको स्क्वायर करना प्लीज बिल्कुल मत भूलना, ठीक है। मेथड तो सेम टू सेम है। फिर क्या करना है, I R M S मिल गया, तो I zero is equals to क्या होगा, I R M S into root two. तो इसमें से जो आंसर मिला, ठीक है, उसको हम किससे मल्टीप्लाई करेंगे, रूट टू से, तो हमें किसकी वैल्यू मिलेगी बच्चों, आई जीरो की। अभी what is the time lag between current maximum and voltage maximum. देखो पहले क्या दिया है करंट मैक्सिमम, बाद में वोल्टेज। अगले एग्जांपल में जो हमने देखा था उसमें क्या दिया था, देखिए What is the time lag between voltage maximum and current maximum? ठीक है, तो यहाँ पर ही साफ साफ पता चलता है कि वोल्टेज आगे रहता है और करंट पीछे रहता है। ठीक है, और ये जो हम देख रहे हैं अभी कौन सा, इसमें क्या दिया है देखिए, current maximum and voltage maximum, मतलब करंट आगे चलेगा वोल्टेज पीछे चलेगा। देखो मैं डायरेक्टली आपको ग्राफ ड्रॉ करके भी समझा सकता हूँ। ये अगर हम वोल्टेज का ग्राफ ले लें कुछ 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 कुछ, ठीक है, तो ऐसा सोचो कि यहाँ पर कोई एक्सिस है, ठीक है, तो मैं यहाँ पर मैंने सॉरी बच्चों मैं ब्लू यूज़ करना चाहूँगा, ठीक है, तो ऐसा सोचो कि आगे थोड़ी सी एक एक्सिस है, वहाँ से शुरू हुआ है, तो वैसा, ठीक है। अब आप बोलोगे सर कुछ पता नहीं चला इसमें से करंट कौन है और वोल्टेज कौन है, तो ये हमारा है बच्चों करंट और ये हमारा है वोल्टेज। देखिए किसने पहले कट किया, करंट ने वोल्टेज से पहले, ठीक है। तो ये टाइम लैग हमें फाइंड करना है, जो कि क्या है, डेल्टा अपॉन ओमेगा। याद रखना टाइम लैग का फॉर्मूला डेल्टा अपॉन ओमेगा, और डेल्टा किसमें होना चाहिए, it should be in the radian. और डेल्टा कैसे फाइंड करें, ओके देखिए यहाँ से ही, यहाँ मैं फिर से एक राइट एंगल ट्रायंगल बनाऊँ क्या, कैसा होगा, ऐसा होगा, ऐसा होगा। ये डेल्टा है बच्चों, ये है वी आर और ये है वी सी, ठीक है, इसको हम वी सी बोल सकते हैं ना। कम ऑन यार, आपको इतना तो भी पता चलना चाहिए यार प्लीज। तो अभी tan delta is equals to क्या बोल सकते हैं, V C upon V R, ठीक है। दोनों से आई कॉमन निकाल के कट कर दो ना यार, तो tan delta is equals to जो V C upon V R था उसमें से आई इंटू एक्स सी और आई इंटू आर, कच्चा कच्चा, तो डेल्टा इज इक्वल्स टू क्या मिलेगा, tan inverse X C upon R. अभी एक्स सी की वैल्यू कैसे फाइंड करनी है मैंने ऑलरेडी बोल दिया है। फिर डेल्टा की वैल्यू आपको टेबल में देख के फाइंड करनी है, फिर वो आंसर किस में आएगा, इन द डिग्री, ठीक है, ये कुछ भी आंसर आएगा किसमें, डिग्री, डिग्री को रेडियन में कन्वर्ट करके बाद में आपको सॉल्व करना है, ठीक है। समझ में आया कि नहीं, मैंने सारी मेथड आपको बोल दी।
दूसरा क्या दिया है देखिए, obtain the answers to A and B in exercise 7.15. The circuit is connected to the 110 volt and 12 kilohertz supply. बच्चों यहाँ पर भी देखो सप्लाई कितनी बढ़ा दी है, बहुत ज्यादा बढ़ा दी है, ठीक है। अगर सप्लाई ज्यादा बढ़ाएँगे, बढ़ाएँगे तो एफ बढ़ेगा, एफ बढ़ेगा, देखना एफ बढ़ेगा तो ये जो पूरा है वो कम होगा, क्या होगा, कम। ये पूरा कम होगा तो ये मोड जेड भी क्या होगा, कम होगा। और अगर मोड जेड कम होता है तो देखिए I R M S is inversely proportional to mod Z, मतलब कि I R M S बढ़ेगा, I R M S बढ़ेगा, ज्यादा करंट फ्लो होगा बच्चों, मेरे बच्चों, ओके। और फिर क्या, <laughs> ओके कोई बात नहीं, मैं तो ऐसे ही मजाक करता रहता हूँ। Explain the statement the capacitor is a conductor at very high frequency. तो सही बात है ना, कंडक्टर की तरह ही बिहेव करेगा ना, ज्यादा करंट फ्लो करने देगा, इसका मतलब किसकी तरह बिहेव करेगा, कंडक्टर की तरह। लेकिन क्या है, compare this behaviour with that of capacitor in a DC circuit. अभी डीसी सर्किट में मैंने पहले भी बोला था, अभी बोल रहा हूँ, फ्रीक्वेंसी कितनी होती है, जीरो। एक्ससी का फॉर्मूला क्या होता है, one upon two pi F C. अभी एफ जीरो है तो इसका मतलब एक्ससी इंफिनिटी हो गया, एक्ससी हो गया इंफिनिटी, तो ये हो गया पूरा इंफिनिटी, तो मोड जेड हो गया इंफिनिटी, ठीक है। तो I is equals to V upon mod Z, that is V upon infinity, तो करंट हो गया जीरो एम्पियर, तो इसका मतलब करंट को फ्लो ही नहीं करने देगा, ठीक है ना। आप ऐसा सब कुछ लिख सकते हो। So what you can say that in DC circuit capacitor is act like open circuit. मैं यहाँ पे थोड़ा सा आपको एक टेबल बना देता हूँ। ये है इंडक्टर, ठीक है, ये है कैपेसिटर, ठीक है, और ये है रेजिस्टर, ठीक है। यहाँ पर मैं लिख देता हूँ डीसी सर्किट, ओके, और यहाँ पर मैं लिख देता हूँ एसी सर्किट, ठीक है, ओके। चलिए अभी डीसी सर्किट में इंडक्टर किस तरह बिहेव करेगा, सिंपल वायर, मतलब कि शॉर्ट सर्किट, ठीक है। इसमें कैपेसिटर किस तरह बिहेव करेगा, ओपन सर्किट की तरह, ठीक है। और रेजिस्टर, ओके, वो नो चेंज इन बिहेवियर, पहले जैसे बिहेवियर कर रहा था वैसे ही, ठीक है। अभी इंडक्टर एसी सर्किट में कैसे बिहेव करेगा, ओपन। इंडक्टर का काम क्या है, अपोज करना, और एक और एसी तो बहुत ज्यादा चेंज होता रहता है, इसलिए वो बहुत ज्यादा अपोज करेगा। जितनी फ्रीक्वेंसी ज्यादा बढ़ाओगे उतना ज्यादा अपोज करेगा। आप खुद ही सोचो, और साइकिल चलाते हो, सामने से हवा आ रही है, ठीक है, तो आप जितनी ज्यादा तेज साइकिल चलाने की ट्राई करोगे उतना आपको अपोज ज्यादा फील होगा बच्चों। अभी कैपेसिटर, कैपेसिटर सिंपल वायर की तरह बिहेव करेगा, और रेजिस्टर में कोई चेंज नहीं होगा, ठीक है। इसको आप अच्छी तरीके से याद रखो। सिंपल वायर का मतलब क्या है? शॉर्ट सर्किट, कोई प्रॉब्लम नहीं, नो प्रॉब्लम, ओके, कोई टेंशन नहीं, कोई पोल्यूशन नहीं, ठीक है। तो यहाँ पर आप इसको याद रखिए अच्छी तरीके से। मैं एक बार फिर से वो आर एल और आर सी का भी लिख देता हूँ। क्या लिखता हूँ? Mod Z, mod Z is equals to क्या होता है? Under root of R square plus X L square. R C का मोड जेड लिख देता हूँ, क्या? Under root of R square plus X C square. फिर इसमें वी लीड्स आई और इसमें I leads V by phase delta. 90 नहीं बच्चों, क्यों? आपने देखा होगा अभी रजिस्टर साथ में है ना, इसीलिए अकेला अगर कैपेसिटर होता तो ऐसा होता। और यहाँ पर फेज कितना, यहाँ पर भी फेज डेल्टा। अब ये डिपेंड करता है कि डेल्टा कितना होगा, ये सर्किट के एलिमेंट पे डिपेंड करता है, ठीक है। समझ में आया कि नहीं अच्छी तरीके से? तो बच्चों आज तो हमने ये दो एग्जाम्पल ही डिस्कस किए, अगले सेशन में हम पूरी एल सी आर सर्किट लेके आएँगे, ठीक है। थैंक यू एंड नमस्कार।